हेलो गाइस, जय श्री कृष्ण, जय श्री राम। कैसे हो सब लोग? आपकी स्टडी कैसी चल रही है? समझ में आ रहा है? पेंडिंग ऑर्डर किस तरह से वर्क करता है मैंने आपको समझाया था, आपको समझ में आ रहा है? यदि आपको पेंडिंग ऑर्डर के बारे में समझ में नहीं आ रहा है कि किस तरह से वर्क करता है, कैसे फाइंड करना है, किस तरह से जोन मार्किंग करना है, तो आप वापस से वीडियोस देखना, क्योंकि उसके बगैर आपको आगे कुछ समझ में नहीं आएगा। और यदि आपको समझ में आता है और समझ में आ गया है तो फिर आप उसकी प्रैक्टिस कीजिएगा। ओके, तो आज हम क्या सीखने वाले हैं? आज हम सेटअप को स्कोर देंगे। हमने जो सेटअप्स बनाना सीखा है, सेटअप्स फाइंड करना सीखा है, उसे हम आज स्कोर देंगे। पहले हम कल का रिवीजन कर लेते हैं। कल हमने जो सीखा था उसका रिवीजन कर लेते हैं, क्योंकि कल का क्लास इम्पोर्टेंट था। कल हमने जोन फाइंड करने के लिए किस तरह से टाइम फ्रेम को यूज़ करना है उसके बारे में सीखा था। यदि हम एम I T zone find करते हैं तो मंथली पे हमें लोकेशन मार्क करना है, वीकली पे हमें ट्रेंड चेक करना है और डेली पे हमें एग्जीक्यूशन रखना है। Okay, W I T zone find करते हैं वीकली टाइम फ्रेम वाला, तो हमें वीकली पे लोकेशन मार्क करना है, डेली पे ट्रेंड चेक करना है और 125 मिनट और 75 मिनट पे हमें एग्जीक्यूशन मार्क करना है। यदि हम डी I T find करते हैं, डेली टाइम फ्रेम वाला जोन फाइंड करते हैं, तो डेली पे हमें लोकेशन मार्क करना है, 75 मिनट और 65 मिनट पे ट्रेंड चेक करना है और 50 मिनट और 10 मिनट पे हमें एग्जीक्यूशन मार्क करना है। एच I T हमें करना ही नहीं है। क्यों नहीं करना है? क्योंकि एच I T में वॉलेटिलिटी इफेक्ट करती है। अब हमारा अच्छे से अच्छा जोन अफवाह और न्यूज़ की बिहाफ पे स्टॉप लॉस हो सकता है। ठीक है, समझ में आ गया आपको? यदि हमें Q I T trade find करना है क्वार्टरली टाइम फ्रेम वाला, तो फिर हमें क्वार्टरली पे लोकेशन मार्क करना है, फिर मंथली पे हमें ट्रेंड चेक करना है और वीकली पे हमें एग्जीक्यूशन मार्क करना है। समझ में आ गया? यदि हाफ ईयरली टाइम फ्रेम वाला ट्रेड फाइंड कर रहे हैं तो फिर हाफ ईयरली पे हमें लोकेशन मार्क करना है, क्वार्टरली पे हमें ट्रेंड चेक करना है और मंथली पे हमें एग्जीक्यूशन और एंट्री स्टॉप लॉस रखना है। ठीक है, समझ में आ गया आपको इतना? ये कल का रिवीजन था। आज बात करते हैं कि हमने जो जोन फाइंड किया है, लोकेशन, एंट्री और ट्रेंड चेक करके, उसको हम स्कोर करेंगे कि हमारा जोन कितना अच्छा है। उसके बिहाफ पे मैंने एक चार्ट बनाया हुआ है। हम अपने सेटअप को सेवन में से कितने स्कोर करेंगे वो स्कोर मैंने यहाँ पे लिख दिया है। इसे हम स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे। मैं आपको एग्जांपल में भी दिखाऊंगा ताकि आपको समझ में आ जाए और आप जब भी, भी ट्रेड करने बैठो तब आपको अपने सेटअप्स को स्कोर करना है ताकि आपको कॉन्फिडेंस आए अपने सेटअप पे और आपको पता चले कि आपका जोन चलेगा कि नहीं चलेगा और कितने परसेंट चांस है जोन के चलने के। ठीक है, और ये जो सेटअप स्कोर है उसे हम कौन से टाइम फ्रेम पे देंगे, तो हमें इसे एग्जीक्यूशन टाइम फ्रेम पे देना है। जहां पर हम एंट्री और स्टॉप लॉस रखते हैं उधर हमें इस तरह का स्कोर देना है। ओके, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से हमें स्कोर करना है। पहले हम थियरिकल ले लेते हैं। तो फ्रेशनेस, तो फ्रेशनेस तो किस तरह से रहेगा, तो यदि हमारा जोन फ्रेश है तो उसे हम तीन पॉइंट देंगे। यदि टेस्ट वन टाइम, क्योंकि हमारा जोन एक टाइम ही टेस्ट हुआ है तो उसे हम वन पॉइंट फाइव पॉइंट देंगे। यदि हमारा जोन टू टाइम टेस्ट हुआ है तो उसे हम जीरो पॉइंट देंगे। फिर नेक्स्ट आते हैं स्ट्रेंथ पे कि हमारे जोन में टू एक्साइटिंग कैंडल है, हमारे जोन में टू एक्साइटिंग कैंडल है तो उसे हम दो पॉइंट देंगे। यदि हमारे जोन में one exciting candle with gap है तो उसे हम दो पॉइंट देंगे। और हमारे जोन में सिंगल एक्साइटिंग कैंडल है विदाउट गैप तो उसे हम वन पॉइंट देंगे। समझ में आ गया? फिर आते हैं बेस कैंडल के ऊपर। मैंने आपको पहले बताया था जितनी बेस कैंडल ज्यादा उतना जोन वीक और जितनी बेस कैंडल कम उतना जोन स्ट्रोंग। तो बेस कैंडल के भी पे हम एक से तीन बेस कैंडल रहेगी तो हम उसे दो पॉइंट देंगे, ठीक है। चार से पांच बेस कैंडल रहेगी तो उसे हम एक पॉइंट देंगे और मोर देन फाइव, फाइव के ऊपर बेस कैंडल रहेगी तो उसे हम जीरो पॉइंट देंगे। इतना समझ में आ गया क्या? अब हम आते हैं चार्ट पे। तो चार्ट पे हमें किस तरह से जोन मार्क करना है वापस से हम जोन मार्किंग करेंगे और अपने सेटअप को किस तरह से कितने स्कोर देने हैं वो भी मैं आपको अभी बताऊंगा, ठीक है। हमने आगे देखा था कि एसबीआई में हमने जोन मार्किंग किया था, तो एसबीआई में हमने एक मंथली का जोन मार्किंग किया था। यहाँ पे ऑलरेडी वो जोन मार्क करा किया हुआ है पहले का। तो चलिए यहाँ पे रैली बेस रैली हमें मंथली में लोकेशन मिला है, तो मंथली में लोकेशन मिलता है तो हम वीकली पे ट्रेंड चेक करते हैं। तो वीकली पे यहाँ पे ट्रेंड भी अप था। अब जब वीकली पे ट्रेंड चेक करते हैं तो फिर डेली पे हम एग्जीक्यूशन और स्टॉप लॉस रखते हैं, मतलब मैं एंट्री और स्टॉप लॉस रखते हैं, ठीक है। तो ये हमारा सेटअप था पूरा, आपको याद आ गया होगा, आपने पीछे वाले वीडियोस देखे होंगे तो। तो ये हमारा पूरा सेटअप थी। तो इस सेटअप को हम स्कोर करते हैं। मैं इसको सेट कर देता हूँ एक मिनट ताकि आपको ठीक है, ओके। अब रैली चार बेस के अंदर रैली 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 ये अपना एग्जीक्यूशन थे, तो एग्जीक्यूशन में हम इसे स्कोर करेंगे। तो पहले स्कोर हम फ्रेशनेस का देंगे, यदि जोन फ्रेश है तो इसे तीन पॉइंट देंगे। तो क्या आपको लग रहा है जोन फ्रेश है? फ्रेश किस तरह से कि प्राइस में एक भी बार जोन को टच करके वापस ऊपर गई है तो नहीं, अभी तो प्राइस ऊपर ही, एक भी बार अपने जोन में नहीं आई है, तो इसका मतलब जोन फ्रेश है। तो फ्रेशनेस के हम देंगे तीन पॉइंट, ओके। सेकंड आते हैं स्ट्रेंथ पे, तो टू एक्साइटिंग कैंडल है क्या? हाँ, टू एक्साइटिंग कैंडल है। यदि आप इसे एक्साइटिंग कैंडल नहीं बल्कि बेस कैंडल कंसीडर करते हो तो वन एक्साइटिंग कैंडल है और उसके साथ गैप है। गैप किस तरह से मैं आपको बताता हूँ। ये डेली की कैंडल है, ऊपर देखिए डेली की कैंडल है, तो डेली में इधर क्लोजिंग दिया था, बेस कैंडल फॉर्म की थी, उसके बाद next day gap up open हुआ था। तो ये जो गैप है, ये जो गैप, उसको हमें gap with exciting candle consider करेंगे। तो गैप विथ एक्साइटिंग कैंडल के कितने पॉइंट है? One exciting candle with gap दो पॉइंट है, तो तीन प्लस दो पांच पॉइंट हो गए। अब बेस कैंडल, तो बेस कैंडल कितनी है? चार बेस कैंडल है, तो चार बेस कैंडल मतलब four to five base candle है, तो उसे हम एक पॉइंट देंगे। तो ये हमारा जोन हो गया सिक्स आउट ऑफ सेवन, ठीक है, समझ में आ गया ना? इस तरह से हम अपने सेटअप्स को स्कोर करना है। चलिए हम नेक्स्ट स्क्रिप्ट ले लेते हैं। हमने एसबीआई के बाद में बात किया था अशोक लेलैंड के बारे में। तो अशोक लेलैंड में हमें कौन सा जोन मिला था? शायद मंथली का मिला था।
नहीं, क्वार्टरली का मिला था हमें, क्वार्टरली का जोन मिला था, रैली, तीन बेस के अंदर रैली, ठीक है। क्वार्टरली के जोन में हमें ट्रेंड कौन से टाइम फ्रेम पे चेक करना है, तो क्वार्टरली के जोन में हमें ट्रेंड मंथली टाइम फ्रेम पे चेक करना है। और फिर एग्जीक्यूशन, तो एग्जीक्यूशन रहेगा हमारा वीकली टाइम फ्रेम पे, हमें यहाँ पे एग्जीक्यूशन मिल रहा था। अभी इस सेटअप को स्कोर करते हैं, चलिए। तो पहले क्या था याद कीजिए, पहले था जोन फ्रेश है कि नहीं है, तो जोन हमारा फ्रेश है, प्राइस यहाँ तक की आई है, प्राइस यहाँ तक नहीं आई है। यदि यहाँ तक आती तो उसे हम टेस्टेड मानते। तो जोन फ्रेश है इसलिए हम इसे तीन पॉइंट देंगे। सेकंड क्या था, स्ट्रेंथ, दो एक्साइटिंग कैंडल है, हाँ भाई हमारे पास दो एक्साइटिंग कैंडल है, तो अब हम इसे कितने पॉइंट्स देंगे, दो पॉइंट्स देंगे। तो टोटल कितने हो गए, तीन प्लस दो, पाँच पॉइंट हो गए। अभी थर्ड था कि बेस कैंडल कितनी है, तो बेस कैंडल हमारे पास एक ही है, तो ये हमारे लिए प्लस पॉइंट था, उसके भी हम दो पॉइंट देंगे। तो ये जोन हमारा हो गया seven out of seven zone है, seven out of seven score मिला है हमारे सेटअप को। चलिए फटाफट से नेक्स्ट पे आते हैं। हमने एस बी आई, अशोक लेलैंड, उसके बाद मारुति के बा-, बारे में बात किया था। तो मारुति में हमें वीकली जोन मिलता था, ठीक है, वीकली पे हमें एग्जीक्यूशन मिला है। फिर डेली पे हमें ट्रेंड चेक किए, किया था, तो ट्रेंड भी अप था और 125 मिनट पे हमने एंट्री और स्टॉप लॉस रखा था, ठीक है, ऑलरेडी रखा हुआ ही है पिछले लेक्चर वाला। तो इसे हम चलिए स्कोर देते हैं कि इसका स्कोर क्या रहेगा। ये जोन फ्रेश है तो फ्रेश हो गए तो कितने पॉइंट मिलेंगे, तीन पॉइंट मिलेंगे। और सेकंड क्या था, स्ट्रेंथ, तो दो एक्साइटिंग कैंडल है, नहीं हमारे पास एक ही एक्साइटिंग कैंडल है, तो इसे हम कितने पॉइंट देंगे, एक पॉइंट देंगे, नहीं गलत है, दो सिंगल एक्साइटिंग कैंडल है तो फिर क्या देखना है, गैप, तो हमारे पास गैप है, गैप के साथ सिंगल एक्साइटिंग कैंडल है, तो इसे हम दो ही पॉइंट देंगे, समझ में आ गया। और बेस कैंडल कितनी है हमारे पास, बेस कैंडल तीन है, तो एक से लेके तीन बेस कैंडल होगी तो हम उसे दो पॉइंट देंगे। तो ये भी हमारा सेवन आउट ऑफ सेवन वाला जोन है, सेवन आउट ऑफ सेवन अपने सेटअप को स्कोर मिला है, तो ये बेस्ट है। हमें seven out of seven, six out of seven वाला ही जोन ट्रेड करना है। और आप जब भी जोन फाइंड करते हो, एंट्री और स्टॉप लॉस रखते हो, तब खास ध्यान देना अपने सेटअप को स्कोर करना मत भूलना, क्योंकि इस स्कोर से आपको पता चलेगा आपका सेटअप कितना स्ट्रॉन्ग है। हम आगे इसमें एक एक पॉइंट बढ़ाते जाएंगे। मान लीजिए आज सेवन है तो मैं एक दो लेक्चर के बाद इसमें एक और पॉइंट ऐड करूंगा, तो इस तरह से एट आउट ऑफ एट हो जाएगा। फिर एक और पॉइंट ऐड करूंगा तो उसे नाइन आउट ऑफ नाइन हो जाएगा। इतना समझ में आ रहा है ना आपको? अभी आपको सेवन आउट ऑफ सेवन वाले जोन ही फाइंड करने हैं। प्रैक्टिस कीजिएगा आप अपने हिसाब से, अपने एंड से कोई भी दस स्क्रिप्ट उठा लीजिए, उसमें जोन मार्किंग करना है आपको और अपने सेटअप को स्कोर करना है। ये आपके लिए होमवर्क है, दिल से करना है। यदि आपको सीखना ही है तो फिर आपको करना है दस स्क्रिप्ट को मार्किंग। ओके, यदि आपको सही में सीखना है तो आपको दस स्क्रिप्ट को मार्क करना है। आप कोई भी स्क्रिप्ट उठा लीजिए, S B I, H D F C bank, काफ़ी सारी अपने पास दो हज़ार प्लस STOCK है।